तो आज हम GST वाले क्वेश्चंस यानी journal entry बनाएंगे। इसके लिए हमें सबसे पहले पता होना चाहिए कि GST किन चीज़ों पे लगती है और किस पे नहीं लगती। तो GST लगभग सारी चीज़ों पे लगती है, लेकिन यहाँ पे कुछ लिस्ट दिया हुआ है, इन चीज़ों को छोड़कर बाकी सब पे लगेगी। तो किस पे नहीं लगती, जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है कि grains, pulses, flour, besan, salt, book, agriculture equipment, sheets, meat, egg, milk, curd, इन सब पे नहीं लगेगी। इसके साथ ही अगर हमने बिज़नेस पे कोई कैश लगाया है या बिज़नेस से कोई कैश निकाला है तो फिर उस पर GST नहीं लगेगी। अगर हम कैश पे कर रहे हैं या डिस्काउंट हमको रिसीव हो रहा है या डिस्काउंट रिसीव कर रहे हैं हम क्रेडिटर से करें चाहे डेप्टर से हो रहा हो, तो उस पर भी GST नहीं लगेगा। साथ ही सैलरी वेजेस पे नहीं लगता, इलेक्ट्रिसिटी और वाटर बिल पे नहीं लगता। इसके साथ ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस पे भी GST नहीं लगता। रिटर्न ऑफ अगर हम करते हैं बैड डेप्ट को या फिर बैड डेप्ट की रिकवरी होती है, यानी बैड डेप्ट हमको मिल जाता है पैसा उसका, तो उस पर भी GST नहीं लगता है। इसके अलावा हर चीज़ पे GST लगता है। अब दो टाइप की हम लगाते हैं, पहले तो एक तो होता है आईजीएसटी और दूसरा होता है सीजीएसटी, एसजीएसटी जो हम लगाते हैं। आईजीएसटी अगर जो हमारा स्टेट है उसके बाहर का अगर हमको सामान ख़रीदना या बेचना है तो आईजीएसटी लगता है, और अगर हम अपने स्टेट के अंदर ही ख़रीद बेच रहे हैं तो फिर सीजीएसटी और एसजीएसटी लगता है। इसके साथ ही एक होता है इनपुट GST और एक होता है आउटपुट GST. इनपुट GST जो होता है वो परचेस के साथ लगता है, क्योंकि जब हम परचेस करते हैं, कोई सामान ख़रीदते हैं, तो GST का पैसा हमें देना पड़ता है, खुद देना पड़ता है। तो जहाँ पे भी हम पैसा GST का खुद दे रहे हैं वहाँ पे इनपुट GST लगता है। लेकिन जैसे सेल कर रहे हैं तो सेल करने पे जो हमसे ख़रीद रहा होगा, जो क्रेता होगा, वो पैसा देगा GST का, तो वहाँ पे हम आउटपुट GST लिखते हैं, क्योंकि वो पैसा जो GST का है वो हमारे जेब से नहीं जा रहा है, वो जो ख़रीदने वाला होगा उसके जेब से जाएगा। तो जहाँ पे भी हम GST का पैसा पे करेंगे वहाँ पे इनपुट GST आता है, और जहाँ पे भी दूसरा कोई पार्टी जो है वो GST का पैसा इनडायरेक्टली या डायरेक्टली पे कर रहा है वहाँ पे आउटपुट GST आता है। अब हम पहला क्वेश्चन देखते हैं। तो GST का पहला क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है, जहाँ पे हमें journal entry करना है आरती स्टोर्स के बुक में, और, और सारे ट्रांजैक्शन दिए हुए हैं जिसमें सीजीएसटी और एसजीएसटी हमें छः परसेंट ईच लगाना है। पहला चार जनवरी का दिया हुआ है परचेज गुड फॉर कैश एक लाख पचास हज़ार का। छः जनवरी को दिया हुआ है परचेज गुड ऑन क्रेडिट यानी उधार है ये दो लाख तीस हज़ार का। सोल्ड गुड ऑन कैश दिया है अस्सी हज़ार का। ग्यारह तारीख को सोल्ड गुड ऑन क्रेडिट दिया है तीन लाख सत्तर हज़ार का, और रेंट पे दिया हुआ है आठ हज़ार का। इसका सॉल्यूशन होगा, सबसे पहले तो हम आ, इसका फॉर्मेट बना लेंगे, date, particular, LF, debit amount और क्रेडिट अमाउंट का। पहला हमें बोला गया था कि हमने गुड परचेस किया है कैश में चार जनवरी को, तो परचेस ACCOUNT हमेशा डेबिट होता है, ये तो सबको पता है। और अगर कैश परचेस है तो purchase account D R to cash होता है। और परचेस जब हम करते हैं तो पैसा हम GST का खुद पे कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पे आएगा इनपुट सीजीएसटी और एसजीएसटी। परचेस का अमाउंट दिया हुआ था चार तारीख को एक लाख पचास हज़ार, इसका जब हम छः परसेंट निकालेंगे तो आ जाएगा नौ हज़ार रुपये, जो कि हमने लिखा है।
इसके बाद हम इन तीनों का टोटल करेंगे तो आएगा one lakh sixty eight thousand, जो कि हम कैश वाले अमाउंट में लिखेंगे। इसके बाद छः तारीख को दिया हुआ था परचेस गुड ऑन क्रेडिट और जो अमाउंट था वो था दो लाख तीस हज़ार। तो परचेस ACCOUNT डी आर होगा और क्रेडिट क्रेडिट साइड पे आएगा टू क्रेडिटर, क्योंकि यहाँ पे नाम नहीं दिया है कि हमने किससे क्रेडिट परचेस किया है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे क्रेडिटर। इनपुट GST लगेगा दोनों में, सी G S T, S G S T, और दो लाख तीस हज़ार का जब हम छः परसेंट निकालेंगे तो आ जाएगा तेरह हज़ार आठ सौ, जो कि हम दोनों जगह लिखेंगे और इन तीनों को प्लस करने पे two lakh fifty seven thousand six hundred आएगा। इसके बाद आठ जनवरी को दिया हुआ था कि हमने गुड सोल्ड किया है कैश में, और गुड सोल्ड जो हमने किया था वो अस्सी हज़ार का किया है, तो यहाँ पे एंट्री होगा cash account D R to sales. ये तो नॉर्मल एंट्री होता है, बस GST लगाने में, क्योंकि सेल्स के टाइम पे हम GST का पैसा पे नहीं करेंगे, जो ख़रीद रहा है वो करता है, तो इसलिए यहाँ पे आउटपुट GST आएगा। इसके बाद अस्सी हज़ार हम लिखेंगे सेल्स वाले कॉलम में, अस्सी हज़ार का छः परसेंट निकालेंगे तो चार हज़ार आठ सौ आएगा, जो कि हम दोनों में लिखेंगे सी GST और एस GST में। फिर तीनों को प्लस करके eighty nine thousand six hundred हम कैश में लिखेंगे। इसके बाद ग्यारह तारीख को आ, कहा गया था कि हमने गुड्स सोल्ड किया है वो भी क्रेडिट में, तो क्योंकि क्रेडिट में सोल्ड किया है और यहाँ पे नाम नहीं दिया हुआ था क्वेश्चन में कि हमने किसे बेचा है, तो इसलिए हमने यहाँ पे लिख दिया डेप्टर, और debtor account D R to sales किया और आउटपुट GST आएगा, सेम इसके जैसा होगा। और सेल हमने किया था तीन लाख सत्तर हज़ार में, इसका छः परसेंट निकालेंगे तो आ जाएगा बाईस हज़ार दो सौ, जो हमने दोनों जगह पे लिखा है। और इसको जब हम टोटल करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा four lakh fourteen thousand four hundred. इसके बाद तीस तारीख को दिया हुआ था रेंट पे। अब रेंट पे तो GST के डिडक्शन वाले में तो अलाउ नहीं है कि मतलब GST से छूट तो है नहीं, तो इस पर भी हमको GST पे करना पड़ेगा। तो rent account D R to input C G S, rent account D R input C G S T D R input S G S T D R to cash होगा। अब आठ हज़ार का रेंट हम पे कर रहे थे, इसका छः परसेंट निकालेंगे तो चार सौ अस्सी आएगा, जो हम दोनों में लिखेंगे, और इन तीनों को प्लस करने के बाद आठ हज़ार नौ सौ साठ रुपये आएगा। अब इसके बाद हम पूरा शुरू से डेबिट साइड का जो टोटल करेंगे और क्रेडिट साइड का, पहले डेबिट साइड का पूरा टोटल करेंगे तो इसका हमारा आंसर आएगा nine lakh thirty eight thousand five sixty, और वैसे ही सेम क्रेडिट साइड का भी टोटल सेम आएगा, और यही हमारा सॉल्यूशन होगा।